नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube चैनल TopperGalaxy में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो कि आपकी काफी ज्यादा डिमांड थी, तो आपके डिमांड पर यह वीडियो आ, आ गया है। और इस वीडियो में हम जानेंगे चंद्रयान 3 पर निबंध कैसे लिखेंगे। देखिए दोस्तों, ये काफी ज्यादा इसके ऊपर कमेंट आ रहे थे आप सभी के, तो इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि चंद्रयान 3 जो कि आप समझते हैं कि बहुत ही बड़ा एक मिशन था, तो इस पर आपको ऐसे लिखने के लिए आ सकता है, तो आप लोग कैसे लिखेंगे, चाहे आप 12th के स्टूडेंट हो या 10th, दोनों प्रकार के छात्रों के लिए यह वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और 12th के लिए यानी कि 12वीं के लिए तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा और पूरा का पूरा निबंध मैं आपको बताऊंगा। जैसे 12वीं में बात करें तो 9 नंबर के लिए आता है, तो इस वीडियो में जानेंगे कि आपको 9 नंबर कैसे पूरे के पूरे नंबर लाने हैं। तो बस हिंदी के ऊपर यह निबंध है, अंत तक बने रहिएगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और भी आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। हर एक प्रकार से मैं आपको सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए आपको चंद्रयान 3 देखना है, तो ये आपका देखिए समझ सकते हैं कि ये इसरो के द्वारा एक बहुत ही बड़ा चंद्रमा पर किया गया एक मिशन था, ठीक है। तो देखिए इसको लिखने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए जो निबंध होते हैं ना वो ऐसे मुद्दों पर पूछे जाते हैं जो करंट टाइम में काफी ज्यादा ए, मतलब चर्चा का विषय हो या मतलब काफी बड़े मुद्दे होते हैं। जैसे चंद्रयान 3 तो आप जानते हैं कि ये एक प्रकार से सक्सेसफुल मिशन रहा है, तो इसके बारे में चलिए जानते हैं। कोई भी निबंध लिखने के लिए आप कोई अच्छा सा कोर्स या अच्छी सी लाइन शुरू में जरूर लिखिएगा। जैसे हमने इसमें लिखा है, अंतरिक्ष में गूंज उठे हम चंद्रयान का गान लिए, चांद तिरंगे रंग में रंगा नई एक पहचान लिए, मेरे भारत के वैज्ञानिक तुम गौरव हो भारत का, ऊंचा माथा लिए खड़े हम सच्चा एक अभिमान लिए। देखिए बच्चों कितना प्यारा सा लाइन है, ठीक है। तो इसको आपको याद कर लेना है और जब भी आपके सामने चंद्रयान 3 आए, मतलब निबंध आए इसका, तो आपको इसे जरूर लिखना है। इससे आपका नंबर जो है ना बहुत ही अच्छा मिलेगा बच्चों। तो ये लाइन आपको जरूर से लिखना है, चाहे आप 10वीं के छात्र हो या 12वीं, हाँ। तो ये आपको अच्छे समझ लेना। अब इसके बाद देखिए आपको पता है कि निबंध में अगर हिंदी की बात करें तो प्रस्तावना दी जाती है सबसे पहले। जैसे इंग्लिश में बात करें तो आप लोग इंट्रोडक्शन देते हैं, है ना। तो चलिए प्रस्तावना में पहले लिखते हैं कि क्या क्या आखिरकार ये चीजें क्या हुई हैं, क्या सारी चीजें हैं चंद्रयान 3 के बारे में। देखिए प्रस्तावना आपको हेडिंग डालना है और आपको देखिए यहाँ पर मैंने रेड कलर का यूज किया है, तो आपको लाल पेन यूज नहीं करना कॉपी में, आपको पता ही होगा ब्लैक और ब्लू दो ही पेन यूज करने होते हैं। तो लिखना है चंद्रयान 3 भारत की ओर से चलाया गया एक महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशन है। देखिए ज्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं लिखना, क्योंकि अगर आप इसके अंदर लिखने लग जाएंगे ना बच्चों तो 3 से 4 पेज का हो जाएगा और आपका टाइम बहुत ही वेस्ट होगा। तो मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो चंद्रयान 3 भारत की ओर से चलाया गया एक महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशन है।
और इस मिशन के माध्यम से, ठीक है, मिशन है या कह सकते हैं मिशन था, क्योंकि अब जो चंद्रयान 3 मिशन है वह सक्सेसफुल हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। तो आप इसमें लिख सकते हैं कि अंतरिक्ष मतलब एक प्रकार से महत्वपूर्ण मिशन था, है ना। और इस मिशन के माध्यम से भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी कि इसरो, ठीक है, ये क्या है, इसरो, क्योंकि हमारी अंतरिक्ष की संस्था, जो संस्था की बात करें तो क्या है, भारत की अगर बात करें तो इसरो, जैसे कि अमेरिका में क्या है नासा, ऐसे ही, ठीक है, इसरो चंद्रमा की सतह से जुड़ी सारी जानकारी प्राप्त करना था, है ना। मतलब चंद्रमा में क्या क्या चीजें हैं, क्या आ, मतलब तत्व हैं, कौन से पानी, हर प्रकार के जो है वहां पर खोज करने के लिए क्या है, ये एक मिशन चलाया गया था चंद्रयान 3, क्योंकि ये तीसरा मिशन था चंद्रमा पर भेजा गया था। इससे पहले चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 भेजा जा चुका है, ठीक है। तो वो भी चीजें हम जानेंगे, पूरा पूरा समझेंगे। तो फिर इसके बाद देखिए चंद्रयान 3 क्या है, एक हेडिंग आपकी ये भी बन जाती है, क्योंकि आखिरकार देखिए जो मिशन आखिरकार चलाया गया है उसके बारे में तो नॉलेज होना चाहिए कि आखिरकार है ये है क्या, है ना। तो लिखेंगे चंद्रयान 3 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो कि इसरो, ठीक है। तो यहाँ पर ए, मतलब Indian space research research organisation इसका फुल फॉर्म होता है ना, जिसे हिंदी में आप बोलते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ठीक है, द्वारा चलाया गया एक मिशन है। और इस मिशन के माध्यम से भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान 3 लॉन्च किया था, ठीक है, लॉन्च किया है। अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं लॉन्च किया था, ठीक है, क्योंकि कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम ये भी लिख सकते हैं कि हम पास्ट टाइम में आ चुके हैं, ठीक है, ये हमसे पहले जो है किया गया है ना। तो अब ये हो गया यहाँ तक, कब कब लॉन्च हुआ तो 14 जुलाई 2023 को, आपको ये डेट याद कर रखनी है, ठीक है, डेट ही इंपॉर्टेंट होगी। इसके बाद लिखना बच्चों, यह चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा या उतरा था, ठीक है, क्योंकि इससे पहले बच्चों कोई भी देश चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर नहीं उतर पाया है, ठीक है। तो ये एक खास बात रही है, मतलब सारे देशों ने, मतलब लगभग कई सारे देशों ने ट्राई किया है तो चंद्रमा पर वो पहुंचे भी हैं, लेकिन अगर दक्षिणी यानी कि साउथ पोल या दक्षिणी ध्रुव की बात करें तो वहां तक कोई भी देश नहीं पहुंचा है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद है एवं चंद्रमा से जुड़ी सारी जानकारी अंतरिक्ष के साथ साझा करेगा और इसे भारत के श्री सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। तो ये लॉन्च कहां से किया गया वो चीज हो गई। इसके बाद देखिए बच्चों आपको लिखना है यह लगभग 40 दिनों के बाद चंद्रमा की सतह पर लैंड होगा। मतलब आपने देखा था ना जब 14 जुलाई को ये मतलब लॉन्च किया गया था, उसके बाद लगभग 40 दिनों के बाद, ठीक है, 23-24 अगस्त के बीच ये जो है वहां पर सॉफ्ट लैंडिंग किया था, ठीक है।
तो ये हो गया आपका यहाँ पर। देखिए जो भी चीजें आपको नॉलेज है उसके बारे में वही चीजें यहाँ पर बतानी, ज्यादा कुछ खास नहीं करना, बस हेडिंग का ध्यान रखना है कि आपको उसमें हेडिंग कौन कौन सी डालनी है। जैसे ये आपका अब आता है पृष्ठभूमि। अब इसमें बच्चों देखिए आपको क्या लिखना है, लिखना है कि Chandrayaan 3 मिशन चंद्रयान 2 का ही अगला चरण है। मतलब आपने 2019 में शायद आपको याद भी होगा चंद्रयान 2 लॉन्च हुआ था, लेकिन वो क्या हुआ था, एक प्रकार से सफलतापूर्वक वहां पर लैंडिंग नहीं करा पाया या सफल नहीं हो पाया, जिसके फलस्वरूप या जिसके पश्चात चंद्रयान 3 2023 में लॉन्च किया गया। ठीक है, तो चंद्रयान 2 का ही अगला एक मिशन था या अगला चरण था जो चंद्रमा की सतह पर उतरकर परीक्षण करेगा या किया। ठीक है, ऐसा भी लिख सकते हैं, अपनी भाषा में आपको जो है इसको कन्वर्ट करके लिखना है। इसमें एक प्रणोदन मॉड्यूल, एक लैंडर और एक रोवर होगा। ठीक है, मतलब रोवर जो कि वहां पर क्या है, चंद्रमा की सतह पर उतर कर जो है वो सारी चीजें की जानकारी कर रहा था। ठीक है, या मतलब किया है। तो ये आपको बता देना है। इसके बाद है चंद्रयान 3 का फोकस चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित लैंड करने पर है या कराने पर था। ठीक है, तो ये एक मिशन था जो कि सक्सेसफुल आप उसमें जो है चंद्रमा की साउथ पोल पर वहां पर लैंड कराना था। ठीक है, अब इसके बाद बच्चों मिशन के सफलता के लिए नए उपकरण बनाए गए बनाए गए एल्गोरिदम को बेहतर किया गया। मतलब जो चंद्रयान 2 में जो गलतियां हुई थी उनको ध्यान में रखते हुए चंद्रयान 3 में वो सारी गलतियों को सुधारा गया। मतलब जिसकी वजह से ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया था वो सारी मिस्टेक चंद्रयान 3 में सुधार दी गई। ठीक है, जिन वजहों से चंद्रयान 2 मिशन चंद्रमा की सतह पर नहीं उतर पाया उनमें सुधार किया गया। ठीक है, अब इसके बाद उद्देश्य बताने क्योंकि क्या उद्देश्य था आखिरकार वहां पर भेजा गया तो उसका कोई पर्पस रहा होगा, है ना। तो देखिए बच्चों इसमें उद्देश्य में लिखना है आपको कि चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और नरम लैंडिंग कराना इसका एक उद्देश्य था। इसके बाद बच्चों रोवर को चंद्रमा पर घूमते हुए प्रदर्शित करना, यानी कि रोवर ही तो वहां पर सारी जानकारी एकत्र करेगा। ठीक है, और नंबर 3 यथास्थान वैज्ञानिक प्रयोगों का संचालन करना। ठीक है, उद्देश्य लिखने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है विशेषताएं। बच्चों देखिए विशेषताएं क्या रही हैं तो समझिए, चंद्रयान 3 चांद की सतह पर जाने की कोशिश करने वाला भारत का यह तीसरा मिशन था और इस मिशन के अंतर्गत चंद्रयान 3 चांद की सतह पर उतरकर वैज्ञानिक प्रयोगों को पूरा करेगा या किया। ठीक है, चंद्रयान 3 के में इस बार इसमें सभी यंत्र शामिल किए गए जो चंद्रमा से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकारी इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ साझा करेगा। ठीक है, इसरो को सारी जानकारी देगा, ये विशेषता रही है इसकी। इसके बाद बच्चों आपको लिखना है चंद्रयान 3 से भारत को होने वाले लाभ, क्योंकि इससे कुछ हमें लाभ भी तो होगा। तो देखिए दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बन सकता है, यानी कि देखिए ये इससे पहले की बात बन सकता है, मतलब अगर वहां पर सॉफ्ट लैंड हो गया, लेकिन वो तो सक्सेसफुल हो चुका है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला दुनिया का भारत एक पहला देश बन गया जो कि चंद्रयान 3 के जरिए ये हो पाया, ठीक है। इसके बाद 23 अगस्त को दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग हुई। अब तक कोई भी देश यहाँ तक नहीं पहुंच पाया या ऐसा कारनामा नहीं कर पाया। ये इसके लाभ है ना। तो हमारे देश का क्या हो गया, नाम और भी ज्यादा ऊंचा हो गया, हमारे देश के वैज्ञानिकों का एक प्रकार से नाम बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है। तो ये एक प्रकार से लाभ था। इसके बाद निष्कर्ष में आपको एक लास्ट लाइन लिखना, निष्कर्ष ये लिखना है कि इसरो द्वारा तीसरी बार चांद पर जाने की कोशिश की गई है और पहली बार चांद पर जाने की कोशिश, कोशिश सफल रही, लेकिन जो दूसरी बार का जो मिशन था चंद्रयान 2 2019 में जो लॉन्च हुआ था वो तकनीकी खराबी के कारण अपने मार्ग से भटक गया था। मतलब दोस्तों हुआ क्या था, उसमें एक 500 मीटर या कुछ ऐसा दूरी पर जो है चांद पर पहुंचने के बाद वहां पर लैंड नहीं कराया, करा पाया था, क्रैश लैंडिंग हो गई थी, मतलब संपर्क जो है टूट गया था। तो उससे क्या हुआ, चंद्रयान 2 सफल नहीं हो पाया, ठीक है। तो ये निष्कर्ष निकला। बस बच्चों इतना आपको लिख देना है और इसमें आप छोटा सा और भी कर सकते हैं, मतलब अपने हिसाब से, और इसी प्रकार से हेडिंग डाल देनी है। और इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आइए, टेलीग्राम चैनल पर मैं आपको इस निबंध का पीडीएफ डाल दूंगा। चलिए बच्चों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए बोर्ड परीक्षा 2024 की आपकी बेहतर से बेहतर तैयारी मैं कराने वाला हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।